कलकत्ता मामले में डॉक्टर की मीटिंग CM साहिबा के साथ एक बार फिर से। सीबीआई का बड़ा खुलासा, घटना के दो दिन बाद भी पुलिस ने संजय रॉय के कपड़े नहीं किए थे सील। ममता को बर्खास्त करने की याचिका सुप्रीम कोर्ट में खारिज। कलकत्ता मामले में आपको एक बार फिर से रूबरू कराएंगे। आपके साथ मैं सृष्टि। बड़ी खबर सामने आ रही है, सबसे बड़ा आरोपी कलकत्ता मामले में जो अभी गिरफ्तार हुआ है और उसका नाम संजय रॉय है, वही एक मेन अक्यूज्ड है, लेकिन इसके पीछे और भी बड़े मगरमच्छ हैं, हालांकि अभी तक सामने नहीं आए हैं। अब आप सुनिए जरा सीबीआई की बड़ी दलील क्या है कोर्ट के अंदर, और आप चौंक जाएंगे, सीबीआई सच कह रही है। ये साफ इशारा है कि मिली भगत की वजह से कलकत्ता में यहां पीड़िता को न्याय नहीं मिली। सुन लीजिए, इन्वेस्टिगेशन ब्यूरो ने साफ कह दिया है कि संजय रॉय जो मुस्कुराता हुआ आपको स्क्रीन पर नजर आता है, उसकी फोटो जो एक मानसिक रूप से पीड़ित व्यक्ति जिसने रेप किया, जिसने हत्या की पीड़िता की, और बता दें आपको उसके कपड़े दो दिन तक ताला पुलिस ने सील नहीं किए। सवाल नंबर एक, सवाल नंबर एक और सबसे इंपॉर्टेंट, और बता दें आपको संजय रॉय के कपड़े आखिर पुलिस ने क्यों नहीं किए गए सील। और सुनिए दूसरा सवाल, दूसरा सवाल सीबीआई ने कोर्ट में यह दागा है, ये भी ममता के अगेंस्ट हो रहा है। ममता के अगेंस्ट अभी अभी संदीप घोष बर्खास्त किए गए, और सुनिए संदीप घोष अभी गिरफ्तार हैं, हिरासत और तीन दिनों की बढ़ गई है। और इधर विनीत गोयल को बर्खास्त करके पुलिस के चार अलग अफसरों को बर्खास्त करके ममता ये दिखा रही हैं कि I am with the doctors but she is not in actual. बता दें आपको ममता बनर्जी अभी भी डॉक्टर्स के साथ नहीं है। आज ये मीटिंग हुई है और बता दें आपको डॉक्टर के साथ जो मीटिंग हुई आज शाम में ममता की, कहा जा रहा है कि ममता के साथ ये मीटिंग जो होगी ये अंतिम रूप देने के लिए है। ममता को ये लग रहा है कि आज के बाद डॉक्टर अपनी मांगों पर नहीं अड़ेंगे, जबकि कल ममता ने पांचवी और आखिरी मीटिंग बुलाई थी। कल डॉक्टर्स ने क्या कहा कि हम स्टेनोग्राफर लेकर गए थे ताकि मिनट टू मिनट हम रिकॉर्ड कर पाए। दर्शकों आपको बता दें ममता ने पांच मांगों में से तीन मांगों को सुना, आला अफसर्स को रिमूव किया उनके पोस्ट से और नए अफसर्स का ऐलान भी हो गया है कि कौन अब संभालेंगे पदवी। हालांकि विनीत गोयल इनके इतने फेवरेट हैं कि वो विनीत गोयल को हटा नहीं रही थी, कमिश्नर हैं, उन्हें कह रही थी कि दुर्गा पूजा तक कंटिन्यू रखना है। और सुनिए यहां ममता बनर्जी ने कहा कि हमने उनकी मांगों को मान लिया। आज बड़ी खबर यह सामने आ रही है कि सेंट्रल ब्यूरो इन्वेस्टिगेशन ने साफ कह दिया है संजय रॉय के कपड़े अगर वो मेन अक्यूज था, सीसीटीवी फुटेज में हमने जब आंखों से देखा है कि संजय रॉय निकल रहा है पीड़िता का रेप करके हत्या करके, उसके कपड़े तुरंत क्यों नहीं किए गए सील? और अगर सील किए जाते तो आज सीबीआई के पास एक बड़ा खुलासा और होता कि आखिर उसके टच में और कौन आया था। और सुनिए दो तीन सवाल यहां पर अहम है।
एक तो बड़ी खबर सामने आ रही है कि सुकांत मजूमदार ने यह कहा है, केंद्रीय मंत्री हैं सुकांत मजूमदार, कलकत्ता में बड़े भाजपा के नेता, उन्होंने कहा है, उन्होंने साफ कहा है, हमें ममता के इस्तीफे के नीचे कुछ और मंजूर नहीं, यानी कि हम सैक्रिफाइस ये नहीं बर्दाश्त करेंगे, हमें CM साहिबा का इस्तीफा चाहिए। हालाँकि सुकांत मजूमदार बोल रहे हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में ये याचिका खारिज हो गई और याचिकाकर्ता को सीजेआई ने फटकार भी लगाई है। बता दें आपको, इसकी अध्यक्षता, ये जो पीठ थी जो सुनवाई कर रही है कलकत्ता मामले में, वो सीजेआई चंद्रचूड़ है, जो हाल ही में आपने देखा प्रधानमंत्री उनके घर गए थे और प्रधानमंत्री ने झारखंड गए, खूब बरसे वो, कहा कि ये देखिए मेरे सीजेआई के घर जाने से किसी लोग को रास नहीं आ रहा है। वही यहाँ पर न्यायमूर्ति, न्यायाधीश सीजेआई, उनके साथ पारदीवाला, ये दोनों की बेंच सुनवाई कर रही थी और इन्होंने साफ कहा कि हम यहाँ राजनीतिक क्वेश्चन आपके मंसूबे किसी के और अगेंस्ट है तो वो सुनने के लिए नहीं बैठे हैं। कलकत्ता मामले में हम किसी राजनेता की बर्खास्तगी न्यायालय ये अधिकार नहीं देता है, मतलब दर्शकों ये कोर्ट के अंदर है, कोर्ट के पास ये अधिकार नहीं है। हालाँकि अब सीजेआई की ये दलील पर जनता ये भी कह रही है, दो सवाल पूछ रही है जनता कि आखिर न्यायालय किस लिए है? न्यायालय इसलिए है ना कि अगर हमें कुछ गलत लगता है तो हम याचिका लेकर जाते हैं, हमें CM सही नहीं लग रही है, कलकत्ता मामले में संलिप्तता लग रही है, यही वजह की याचिका डाली गई कि सुप्रीम कोर्ट में ये याचिका यहाँ पर खारिज ना होती, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में ये याचिका खारिज हो गई है, तो जनता को थोड़ी सी नाराजगी यहाँ पर देखने को मिल रही है। आपको बता दें यहाँ पर ममता बनर्जी की याचिका जो खिलाफ गई थी कि सुप्रीम कोर्ट में उनके खिलाफ ये याचिका जो डाली गई कि CM के पोस्ट से उनको बर्खास्त किया गया, वो याचिका खारिज हो गई है और सीजेआई ने फटकार भी लगाई है याचिकाकर्ता को। साफ कहा है कि हम यहाँ आपके राजनीतिक प्रतिद्वंदों के लिए नहीं बैठे हैं, हम यहाँ इसलिए बैठे हैं कि डॉक्टर्स की सहूलियत हो, डॉक्टर्स को न्याय मिले और पीड़िता के साथ जो अन्याय हुआ है उसके लिए हम आज न्याय की गुहार लगातार आपकी सुन रहे हैं और उसके लिए हम यहाँ बैठे हैं। आइए सुनते हैं एक बार कि कलकत्ता में एक बार फिर से डॉक्टर्स आज की मीटिंग के लिए क्या कह रहे हैं।
ने मेल भेजा था चीफ सेक्रेटरी के ऑफिस में, आज उसका रिप्लाई भी आया है। जो जिन जिन मुद्दों पे हमारी डिसएग्रीमेंट रही पिछले जो मीटिंग में माननीय मुख्यमंत्री जी के साथ, उनको लेकर ही चर्चा करना है ताकि उसका एक रोड मैप तैयार हो सके, ब्लूप्रिंट तैयार हो सके, ऑफिशियल नोटिफिकेशन हमें मिल सके और आश्वासन मिल सके कि हमारा जो सेफ्टी, सिक्योरिटी, थ्रेट कल्चर और जो भी रिलेटेड इशू हैं, जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी साहब से भी रिलेटेड जो इशू हैं, वो रिजॉल्व हो और हम जल्द से जल्द क्या कहते हैं आगे की तरफ बढ़ें और अपने काम को वापस लौटें। यही उद्देश्य है इस मीटिंग का। देखते हैं मीटिंग के बाद क्या होता है और मीटिंग में किन किन मुद्दों पे बात होगी, ये तो अभी हम जीबी में भी डिसाइड करेंगे और पहले से भी डिसाइडेड है क्या क्या करना है और डिसीजन जो है जाने का वो हम जीबी के बाद ही बताएंगे आ, क्या हो रहा है। और हम आशा करते हैं कि आज की मीटिंग हो जो हो, वो सफल हो।
कितने बजे मीटिंग के लिए बुलाया गया?
हमें सवा छः बजे बुलाया गया, साढ़े छः बजे तक मीटिंग, साढ़े छः बजे से मीटिंग शुरू होगी।
स्वास्थ्य ये नबन्नो नबन्नो में बुलाया गया।
क्या ये CM के साथ मीटिंग है या सीएस के साथ है?
मेल में तो यही लिखा गया कि चीफ सेक्रेटरी साहब मीटिंग करने के लिए बुला रहे हैं हमें, तो देखते हैं अब जाकर वहाँ पे पता चलेगा। हो सकता है माननीय मुख्यमंत्री जी भी वहाँ पे मौजूद हों, वो उनके ऊपर है। हम आशा करते हैं इससे कोई नतीजा निकले और अभी जो ये सिचुएशन है उसमें कुछ ईज आए।
तो क्या नेक्स्ट डिसीजन आप लोगों का मीटिंग के बाद में होगा? क्या कब आप लोग यहाँ से आप लोग
जी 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 हाँ, अभी उसके लिए ही हमारा West Bengal junior doctor fronts का जनरल बॉडी मीटिंग है, उसमें जो डिसीजन होगा वो हम लोग कन्वे कर देंगे आपको।
कितने बजे इसका जीबी मीटिंग होती है?
आ, थोड़ी देर में ही शुरू होगा, वो ख़त्म होने के बाद हम लोग ऑफिशियली बता देंगे कि क्या करना है हम लोग।
तो देखिए, साफ आपने सुना कलकत्ता मामले में, यहाँ पर आरजीकर मामले में डॉक्टर्स पीछे नहीं हटेंगे। और ऐसा नहीं है कि विनीत गोयल को बर्खास्त करके ममता ये सपना देख रही हैं कि आज सड़कों पर बैठे युवा डॉक्टर्स पीछे हट जाएंगे और विरोध प्रदर्शन का जो काम है वो धीरा हो जाएगा। हालांकि आज टीएमसी को थोड़ी खुशी इस बात की भी हुई होगी कि राजधानी Delhi में इस बात का प्रोटेस्ट चल रहा है कि Rahul Gandhi के खिलाफ अपमानजनक टिप्पणी करके यहां पर BJP फंस गई। लेकिन हालांकि आपको बता दें, यहां लगातार ममता के मामले में आग सुलगी हुई है, बुझ के बुझने का नाम नहीं ले रही है। सीबीआई ने दो तीन बातें और ऐसी कही है। आइए एक बार आप लास्ट में आपको बताते हैं कि सीबीआई ने ताला पुलिस को लेकर क्या कहा। दर्शकों, संजय रॉय की भूमिका अहम, उन्होंने साफ कहा संदीप घोष भी हमें इसमें भले उनके खिलाफ संलिप्तता के और भी मामले नहीं मिले हैं, लेकिन ऐसा उम्मीद है सीबीआई को कि अगर उसके कपड़े सील हुए होते संजय रॉय के तो आज हमें बड़े सुराग हाथ लगते जो सीबीआई को इतना अधिक समय लगा है। और सुनिए तीसरा नंबर, यहां पर कहा जा रहा है कि यहां पर ममता बनर्जी नाटक कर रही हैं। यहां साफ तौर पर कहा गया है कि सीबीआई ने आपराधिक साजिश की संभावना को उजागर करने के लिए सभी फोन कॉल की जांच करने की योजना बनाई, जहां यह पता चला है कि संदीप घोष ने दर्शकों यहां कहा जा रहा है कि बार-बार किसी एक स्पेशल नंबर पर बार-बार कॉल फॉरवर्ड करवाया, बार-बार उन्हें बात कराया, और जब तक पीड़िता के खिलाफ ये सबूत मिले थे कि उनका रेप हुआ है, उनकी हत्या हो गई है, संदीप रॉय लगातार फोन पर बिजी थे। यानी कि वो जानते थे कि आज इस अस्पताल में एक जघन्य अपराध हुआ है, उसके बावजूद भी उनकी चुप्पी सीबीआई को नहीं पूरे देश को रास नहीं आ रही है। आपको मैंने एक एक तथ्य बताया और ये भी बताया कि डॉक्टर अभी नहीं पीछे हटेंगे। अब ममता बनर्जी इस्तीफा देती हैं या नहीं, ये देखने वाली बात होगी, लेकिन फिलहाल इस्तीफे वाली याचिका सुप्रीम कोर्ट में खारिज हो गई है और सीबीआई के हाथ एक बड़े सबूत लगे हैं कि आखिर कपड़े क्यों सील नहीं किए गए। ये बड़ा सवाल संदीप घोष पर भी उठ रहा है और ये बड़ा सवाल कलकत्ता पुलिस पर उठ रही है, पश्चिम बंगाल पुलिस पर उठ रही है और पश्चिम बंगाल पुलिस किसी भी कारण से बच नहीं पा रही है। आपकी जो भी राय हो आप जरूर कमेंट के जरिए हमें बताइए। शुक्रिया।